गाइज ये है मेरे पास One plus nord C three और One plus के ऑक्सीजन OS में काफ़ी अच्छे सारे नए फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ये जो फ़ोन है ये है एंड्रॉयड 14 पर अपडेट किया हुआ, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग्स में जाके। तो ये जो है अबाउट फ़ोन में हमें देखने को मिलता है एंड्रॉयड 14 आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। एंड्रॉयड 14 का अपडेट जो है इस फ़ोन में मिल चुका है। तो इस अपडेट के बाद जो है इस फ़ोन में बैटरी प्रोटेक्ट का काफ़ी अच्छा एक अपडेट आ चुका है, जैसे कि हमें आईफोन में देखने को मिलता है, सैमसंग के फ़ोन्स में देखने को मिलता है। बैटरी जो है हेल्थ चेक करने का ऑप्शन इस फ़ोन में एंड्रॉयड 14 में देखने को मिल जाता है, जैसे कि आईफोन में हमें देखने को मिलता है। तो ये जो है battery health और बैटरी प्रोटेक्ट का ऑप्शन किस तरह से यूज़ करना है, फीचर जो है ये नया किस तरह से यूज़ करना है, तो आज की इस वीडियो में हम देखते हैं। चलिए इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स पर सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे और सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है बैटरी के ऑप्शन में। बैटरी का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको ये जो है ये ऑप्शन देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन भी देखने को मिलेगा battery health. तो अब इस पर अगर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैक्सिमम कैपेसिटी जो है बैटरी की वो 97% दिखाई दे रही है, यानी ये जो बैटरी है ये 3% जो है अब डिक्रीज़ हो चुकी है। जब फ़ोन मैंने लिया था तो उस समय 100% बैटरी थी, लेकिन अब जो है ये 97% पर आ चुकी है। और इसी के साथ यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस भी देखने को मिलते हैं, स्मार्ट चार्जिंग और स्टॉप चार्जिंग एट 80%। तो यहाँ पर जो है मैंने स्टॉप चार्जिंग एट 80% को जो है इनेबल करके रखा हुआ है। जब भी मैं इस फ़ोन को चार्ज करता हूँ तो बैटरी जो है ऑटोमेटिकली 80% होने के बाद जो है चार्ज होना बंद हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे फ़ोन की जो बैटरी कैपेसिटी है वो मेंटेन रहती है। पहले ये जो ऑप्शन था ये ऑफ था और मैं ज़्यादातर जो है ओवरनाइट बैटरी को चार्ज करता था, इसकी वजह से ये जो बैटरी है 100% हो जाती थी और चार्जर भी इसी के साथ लगा हुआ रहता था, जिसकी वजह से ये जो बैटरी कैपेसिटी है वो ओवर चार्जिंग की वजह से धीरे धीरे कम हो जाती है और ये 97% पर आ चुकी है। लेकिन जब से एंड्रॉयड 14 का अपडेट आ चुका है उसके बाद ये जो है दो ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिलते हैं, स्मार्ट चार्जिंग और स्टॉप चार्जिंग एट 80%। तो मैंने स्टॉप चार्जिंग एट 80% को सिलेक्ट किया हुआ है। जब भी बैटरी 80% हो जाती है चार्जिंग जो है इस फ़ोन की ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाती है और बैटरी ओवर चार्ज भी नहीं होती है और बैटरी की हेल्थ जो है वो भी मेंटेन रहती है। अब काफ़ी दिन से इस फ़ोन की जो battery health है ये 97% पर ही है और नीचे नहीं गिरी हुई है, क्योंकि मैं 80% से ज़्यादा बैटरी को चार्ज नहीं करता हूँ। अगर हम स्मार्ट चार्जिंग को इनेबल करते हैं तो आप देख सकते हो कि स्टॉप चार्जिंग एट 80% का जो ऑप्शन है वो ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाता है। तो यहाँ पर जो है ये जो है इंटेलिजेंट सर्विसेज जो है इस फ़ोन की ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट करती है आप कितनी बार फ़ोन को चार्ज करते हो, आपका जो चार्जिंग पैटर्न है क्या है, ये सारी चीज़ें ये फ़ोन डिटेक्ट करता है और उसके हिसाब से बैटरी को चार्ज करता है। तो इसे मैंने ऑफ ही रख दिया है और जो स्टॉप चार्जिंग एट 80% है इसे मैंने ऑन करके रखा है। तो ये काफ़ी एक बैटरी का एजिंग जो होता है उसे कम करने का काफ़ी अच्छा तरीका है कि आप बैटरी को सिर्फ 80% तक ही चार्ज करें, उससे ज़्यादा चार्ज ना करें। और आपके फ़ोन की जो battery health है ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो ये भी ज़्यादातर फिर नहीं गिरती है। अगर आप 20 टू 80% तक बैटरी चार्ज करोगे तो मैक्सिमम कैपेसिटी जो आपके फ़ोन के बैटरी की है वो इंटैक्ट रह सकती है। तो ये जो है ये कुछ सिस्टम्स, ये नए फीचर्स हमें एंड्रॉयड 14 में One plus में देखने को मिलते हैं, जो कि आपको एप्पल के आईफोन में भी देखने को मिलता है ये सिस्टम, और सैमसंग के फ़ोन्स में भी स्टॉप चार्जिंग एट 80% का जो फीचर है देखने को मिलता है। तो ये अब हमें इस फ़ोन में भी मिल चुका है। अगर आपके पास One plus का फ़ोन है तो आप इस तरह से इसकी बैटरी को जो है ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो, प्रोटेक्ट कर सकते हो, ताकि आपके फ़ोन की battery health जो है वो अच्छी बनी रहे। तो बस दोस्तों ये थी आज की छोटी वीडियो। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलेगी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।